हेलो एवरीवन, तो भाई आपके लिए एक और न्यूज़ लेके आई हूँ। आज DSSSB ने वो कर दिया जो आज तक नहीं किया था। क्या किया है कि DSSSB ने कर दिया है अपना सिलेबस जो है वो डिफाइन पार्ट बी का, जो आज तक कभी भी नहीं हुआ था। तो DSSSB ने कुछ सब्जेक्ट्स का जो है मोस्टली सभी का दे दिया है, एक दो सब्जेक्ट शायद उसके अंदर नहीं है। तो हमारे लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, क्योंकि अभी तक हमें क्या होता था कि पता ही नहीं था, हम प्रीवियस ईयर पेपर्स को देख के ही जो है वो एग्जाम की तैयारी करते थे कि हमें कहाँ से क्या करना है क्या नहीं करना है, और मतलब पर्टिकुलर सिलेबस नहीं था, कहीं से कुछ भी आ जाता था। लेकिन अब DSSSB ने हमारे लिए तैयारी को बहुत आसान कर दिया है और हमें दे दिया है सिलेबस डिफाइन करके। तो आपके लिए एक बहुत अच्छी सी बात है ये। तो अब DSSSB लग भी रहा है कि भाई एक्टिव हो गए हैं, तो एग्जाम भी जो है इलेक्शन के बाद जल्दी से ही मुझे लगता है आ जाएगा। तो चलो देखते हैं। तो जो DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर अगर आप जाओगे तो इंडक्टिव सिलेबस जो है आपके पास जो है वो दिखाई देगा आपको, इंडक्टिव सिलेबस। तो आप फर्स्ट पेज जब ओपन करोगे तो इसमें इंडक्टिव सिलेबस क्या है, इंडक्टिव सिलेबस हमारे पास होता है कि उसने ना DSSSB ने मेन मेन जो है ना, जैसे कहते हैं ना कि हाईलाइट कर दिया है टॉपिक्स को कि इन टॉपिक्स से जो है ना ये ये टॉपिक्स आपको करने हैं। अब ये नहीं है सिर्फ ये, इनसे जितने भी टॉपिक रिलेट करते हैं, ठीक है, जितने भी डायरेक्ट इनडायरेक्टली जितने भी टॉपिक्स इनसे रिलेट करते हैं, इनके जितने भी सब टॉपिक्स हैं, लेकिन आपको वो सब करने होंगे, ठीक है। क्योंकि हमारे पास जो है उसने किया क्या है कि मेन मेन सिलेबस जो है वो एक तरीके से उसको डिफाइन कर दिया। अब जैसे आप फर्स्ट पेज पर जाओगे तो यहाँ देखो आपका ये जो हमारे पास इंडक्टिव सिलेबस जो है वो सबका डिफाइन है यहाँ पर एक एक बिल्कुल। ये inductive syllabus of work assistant का है, ठीक है, हॉर्टिकल्चर का, फिर inductive syllabus of TGT Punjabi in DOE and this, मतलब जो भी आपका सिलेबस है इंडक्टिव नेचुरल साइंस का एंड फिजिकल जो है वो साइंस का है। जैसे inductive syllabus of TGT special जो एजुकेशन टीचर है, हम कोई भी एक ओपन कर लेते हैं। पहले आप जो है इसको ये आपको ओपन करोगे, डाउनलोड करोगे तो आपके पास जो है किसी भी एक सब्जेक्ट का मैं करके दिखा देती हूँ, जो भी आपका सिलेबस है उसका जो है आप सिलेबस का अपना सिलेबस देखो और वहां से उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो ये है आपका जो है वो सिलेबस, जैसे topic of the syllabus for TGT special education teacher का सिलेबस है ये। इसमें देखो ह्यूमन ग्रोथ, मतलब जो भी आपका वो तो आप का जो भी सब्जेक्ट होगा आपको पता होगा कि आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखना कि आ, उनमें क्या क्या आता था, क्या क्या चीजें हमारी कट हुई हैं, क्या क्या हमें छोड़ना है, क्या क्या चीजें हमें करनी है। लेकिन ये देखो हर चीज इन्होंने डिफाइन कर दी है कि आपको इसमें क्या क्या पढ़ना है। ह्यूमन ग्रोथ डेवलपमेंट जो है, लर्निंग टीचिंग असिस्टेंट, पेडागोजी जो है वो हमारे पास सारी, फिर पेडागोजी ऑफ हिंदी सब्जेक्ट की, इंग्लिश सब्जेक्ट की, इंक्लूसिव जो है एजुकेशन, ये सारा देखो प्रॉपर इसने ना एक एक चीजें जो है वो आपके सामने जो है वो डिफाइन कर दी है, ठीक है। एक एक चीज जो है अपना सिलेबस, आप जो भी बच्चा जिस भी सब्जेक्ट का है आप इस पर क्लिक करना, जैसे ही तीन पेजेस हैं इसमें, हर एक पेज पर आपको जो है अपना सिलेबस जो है प्रॉपर, बिल्कुल प्रॉपर वे से क्या-क्या चीजें आपके पास आएंगी, पूछी जाएंगी, वो सारी चीजें यहाँ पर क्या है डिफाइन आपको मिलेंगी। जिस भी ये टीजीटी के हैं, ठीक है, ये टीजीटी का है मेरे पास। उसके बाद सोशल एजुकेशन जो है वो टीचर का, फिर जो है मेरे पास ये सिलेबस ऑफ टेक्नीशियन का है, टेक्निकल असिस्टेंट का है, सबका मतलब इन्होंने जो जो, जो थी मेनली मेनली सबका मोस्टली डिफाइन कर दिया है यहाँ पर आपके पास, ठीक है। ये फर्स्ट पेज पर जो लास्ट हमारे पास है इंडक्टिव सिलेबस फोर, पहले टीजीटी के हैं आपके पास, पहले टीजीटी के हैं और then फिर हमारे पास जो है कुछ सब्जेक्ट के पीजीटी के भी हैं, लेकिन सब सब्जेक्ट के नहीं हैं। जैसे जो सिलेबस पीजीटी टीजीटी मैथ्स का सिलेबस नहीं दिया इन्होंने, पीजीटी मैथ्स का सिलेबस डिफाइन कर दिया है, ये रहा, इसने लिख दिए हैं टॉपिक पीजीटी मैथ्स के, लेकिन टीजीटी मैथ्स का जो सिलेबस है वो डिफाइन नहीं है ऊपर, ठीक है। तो इसलिए ज्यादा ये मत ढूंढना कि हमें हमारे मैथ्स का सिलेबस नहीं मिला, तो टीजीटी मैथ्स का सिलेबस डिफाइन अभी नहीं किया है, पीजीटी का कर दिया है। मैथ्स का sets, relation and function, mathematical induction है, कॉम्बिनेशन एंड परमुटेशन है, बाइनोमियल थ्योरम है, sequence and series, elementary number theory, quadratic geometry, two dimensional geometry, trigonometry, application of derivative, vector, three D statistics, analysis, differential equation, integrating integrate calculus, complex analysis, algebra, introduction of topology, theory of real function, group theory, algebraic topology, commutative algebra, representation of finite group, Fourier जो है analysis, matrix analysis, advance complex analysis, advance measure theory, general topology, computational field dynamic, और मेरे पास ओडी है सारा, मैथमेटिकल प्रोग्राम है, मेथड्स ऑफ अप्लाइड मैथमेटिक्स है, कोडिंग थ्योरी है, मतलब कि आपके पास जो है काफी चीजें इन्होंने जो है पीजीटी इस पर ऐड कर दी हैं। एडवांस ग्रुप थ्योरी, ठीक है, एडवांस ग्रुप थ्योरी हो गया, यहाँ तक आ गए थे हम। जो है non commutative ring, abstract harmonic, boundary topology, dynamics, मतलब आप आपके को है ना DSSSB जो है वो metric, linear algebra, probability, statistics, मतलब कहने का कि भाई DSSSB अभी तक तुम्हें स्टैटिक्स और डायनामिक्स नहीं देता था, थे अब की बार जो पीजीटी का पेपर था उसमें एक आधा क्वेश्चन था, पर अभी तक जो था DSSSB कभी भी जो है वो मेरे पास पार्ट नहीं देता था। क्या मैकेनिक्स और डायनामिक्स अब आपको वो भी करना है। मतलब सिलेबस को देख के ये लग, ये है कि आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है। पहले हमारा काम चल जाता था पीजीटी पर भी ग्रेजुएशन तक, हमें एमएससी के बहुत रेयर टॉपिक करने होते थे, लेकिन अब की बार इन्होंने सिलेबस में ना ये देखो जितने भी हमारे पास टॉपिक्स हैं एमएससी के भी वो भी सब डिफाइन कर दिए हैं, ठीक है। ये देखो हिल्बर्ट स्पेस, जो भी मेरे पास नंबर थ्योरी जो है एडवांस भी है, सारी चीजें मतलब आपको कॉम्प्लेक्स भी, मेजर थ्योरी भी है, तो आपको जो है सारा टोपोलॉजी भी है, तो मतलब सारे जो ग्रेजुएशन वाले टॉपिक्स हैं वो भी आपको मतलब एमएससी ग्रेजुएशन के साथ साथ अब आपको एमएससी भी कंप्लीट करनी है। तो देखो अगर DSSSB TGT maths का भी सिलेबस अगर दे देती है तो वैसे तो, अ, टीजीटी मैथ्स का सिलेबस पहले ही एडवांस है कि हम ग्रेजुएशन तक तो पढ़ते ही हैं, उसमें भी कुछ टॉपिक हम जो थे वो करते थे एमएससी के, जैसे नंबर थ्योरी है या हमारे पास जो था कॉम्प्लेक्स नंबर था, सिंगुलैरिटीज वगैरह। बट देखते हैं अभी कि अगर DSSSB TGT maths का भी सिलेबस अगर डिफाइन कर देती है। बाकी अपनी तैयारी को जो है वो कंटिन्यू रखो अच्छे से, कोई चीज़ ऐसी है जो नहीं की है उसको भी करते रहो। उसके बाद ये बाकी ये सेकंड पेज है हमारा, 21 टू 20 जो है वो फर्स्ट पेज पर है। आगे 21 से देखो PGT home science, history, Hindi, English, chemistry, biology, ये कुछ और सब्जेक्ट्स हैं। मतलब पीजीटी का तो मोस्टली सबका ही डिफाइन किया हुआ है, ठीक है। बस बाकी मैथ्स वालों के साथ पार्शियलिटी की हुई है कि हमें टीजीटी का सिलेबस डिफाइन करके नहीं दिया, हमें भी देना चाहिए। कोई नहीं, आ जाएगा हमारा भी सिलेबस, हो सकता है कि अभी कुछ डिसाइड ना हुआ हो, थोड़े बहुत टाइम बाद हमें सिलेबस देखने को मिल जाए, ठीक है। तो देखो फर्स्ट पेज पे था 1 टू 20, फिर सेकंड पेज पे 40 तक है, और थर्ड जिसका भी जो सब्जेक्ट होगा आप अपना यहाँ से देखोगे ये मेरा सब्जेक्ट है, ये डाउनलोड है, इस डाउनलोड पर जाकर अपने सिलेबस का, अपने सब्जेक्ट का सिलेबस जो है वो आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो टोटल जो है 47 हमारे पास दिए हुए हैं। तो ये था आपका DSSSB का। और भाई तैयारी स्टार्ट कर दो। अगर सिलेबस डिफाइन कर दिया उसको देखकर ये लगता है कि हाँ DSSSB जो है अब एक्टिव हो गया है, तो इलेक्शन के जस्ट बाद जो है वो आपका एग्जाम जो है वो हो सकता है। तो इसलिए अपनी तैयारी शुरू करो। और हमारे साथ अगर जुड़ना चाहते हो तो हमारी ऐप पर, टेस्टबुक की ऐप पर आपको DSSSB का के हर जो कोर्स हैं वो अवेलेबल हैं। मैथ्स का कोर्स भी, अगर मैं अपने सब्जेक्ट की बात करूँ तो मेरा जो, अ, सब्जेक्ट है मैथ्स, उसका भी टीजीटी का और पीजीटी का जो कोर्स है वो अवेलेबल है। जो भी बच्चा लेना चाहता है वो ले सकता है। और अगर आप मेरा कूपन कोड लगाओगे तो आपको जो है वो एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और मेरा जो कूपन कोड है वो है Renu, R E N U. तो आप मेरे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से जो है वो टेस्टबुक की ऐप पर जो है वो विजिट करें और सिलेबस जो भी हर, हर कोई किसी भी सब्जेक्ट का अगर आपको लेना है तो वो आपको कोर्स जो है अवेलेबल है। और इस टाइम पे चला हुआ है डिस्काउंट भी, तो जल्दी से हमारे साथ कनेक्ट करें।